Hi friends, welcome to our channel. आज मैं बना रही हूँ maida birfi. अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो हमारे चैनल को subscribe करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। maida birfi बनाने के लिए फ्लेम ऑन करके एक पैन रखी हूँ, 1 कप भर के घी ली हूँ, इसको ऐड कर लेंगे इसमें। देखिए दोस्तों, घी गर्म हो गया है। इसमें 2 कप मैदा ऐड कर लेंगे। जिस कप से आप घी लेंगे ना, उसी कप का आप इस्तेमाल कीजिए। देखिए दूसरा कप भी ऐड कर रही हूँ। इसको मीडियम फ्लेम करके अच्छे से घी में इसको भून लेंगे। हाँ, फ्लेम मीडियम रख लीजिए, तो जल सकता है ये। इसको भूनते रहना है मीडियम फ्लेम में, कम से कम 10 से 15 मिनट भूनेंगे। इसको घी में भूनते भूनते इसकी कंसिस्टेंसी फिर से पतली हो जाएगी, देख सकते होंगे आप। इस तरह से होना है और इसको और 5 मिनट इसको भून लेंगे। देखिए दोस्तों, इस तरह से हो गया है ये। इसको फ्लेम लो रख के और 2 मिनट उसी कप से, जो जिस कप से घी मैदा लिए है ना, उसी कप से 1.5 कप चीनी ली हूँ और इस तरह से पाउडर करके रख ली हूँ। देखिए लो फ्लेम में इसको मीडियम लो टू मीडियम रख के इसको भून रही हूँ। देखिए दोस्तों, अभी ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अभी फ्लेम बंद कर देंगे। फ्लेम बंद करने के बाद इसको अच्छे से ठंडा होने देंगे, कम्प्लीटली ठंडा हो जाना है। दोस्तों इसको हिलाते हुए ठंडा कर लेना है। आप चाहे तो दूसरे पैन में भी इसको, ये गर्म रहने से ज़्यादा दूसरे पैन में ऐड करके इसको आराम से ठंडा कर सकते हो। देखिए एकदम रूम टेम्परेचर में होना चाहिए, एकदम ठंडा कूल हो जाना चाहिए। उसके बाद शुगर पाउडर ऐड कर लेंगे। जो शुगर, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि शुगर को ऐड नहीं करना है, शुगर पाउडर को ऐड करना है। थोड़ा थोड़ा करके ऐड कर लेंगे। एक ही बार सारा शुगर मत ऐड कीजिए, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करके मिक्स करते जाइए। चीनी ऐड करने के बाद इस तरह से हो गया इसकी कंसिस्टेंसी, देख सकते होंगे आप, ठीक है एकदम से। आप चाहे तो चीनी थोड़ा कम भी कर सकते हो। इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स कर ली हूँ। अभी इसको ट्रे में ऐड कर लेंगे। देखिए इस तरह से एक कौन सा भी एक केक पैन हो या कुछ ट्रे हो आपके पास, इस तरह से एक पेपर लगा के बटर पेपर इसको रख ली हूँ मैं, इसमें ऐड कर लेंगे। देखिए सारा इसमें मैं डाल चुकी हूँ। इसको इस तरह से एक ऑफकोर्स अभी चम्मच स्पैचुला लेके इस तरह से एकदम इक्वल कर लीजिए। देखिए दोस्तों, इसको अच्छे से इक्वल कर चुकी हूँ। अब इसको आधा घंटे के लिए फ्रिज में, देखिए दोस्तों इसको आधा घंटा रखने के बाद फ्रिज से अभी निकाल लेंगे।
देखिए दोस्तों, निकाल चुकी हूँ। बटर पेपर डालने से आपको ये आसानी से निकलता है। अब इसको कट कर लेंगे पीसेस में। देखिए दोस्तों, आपको एकदम बराबर इक्वल पीसेस चाहिए तो आप इस तरह से स्केल रख के आप कट कर सकते हो। देखिए इस तरह से कट कर सकते हो आप आसानी से। इस तरह से करने के बाद सेंटर में इस तरह से एक कट लगा लेंगे। आप चाहे तो बड़े या छोटे अपनी मर्जी से आप कट कर सकते हो। इस तरह से पीसेस कट कर चुकी हूँ मैं। देखिए आसानी से इतने इतने बड़े पीसेस बने हैं ये। इसको अभी सर्व।
देखिए दोस्तों, हम सर्व कर चुके हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल को लाइक, शेयर, subscribe, comment करना मत भूलिए। अल्लाह हाफिज़।